हुआ है गाइज वेलकम बैग डिस इस सौरव और नाव यूर वाचिंग दिराउट ग्लासेज आज की इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं के और अपकी इस वीडियो और जानते हैं लिखने में वह समय लगता है मैंने पहले से लिख रखा है और आपको मैं अभी समनाने वाला हूँ इस केस को तो आपको इसको नोट तो अकाउंट में कैसे रिप्रिजन करना है तो तेक एन अथराइस्ट कैपिटल अथी कमपनी अज रूपीज 10 लाग डिवाइद इंटो 7500 इक्विटी सेर्स रूपीज 100 इच और 5000 प्रिफेंच सेर्स रूपीज 50 इच टॉप्राइश्ट कैपिटल मे अपके लिए प्रवाइट अप्र टॉपक लिएник लिए और दूसरा कोलाइब डहा है अमाउंट के लिए और ठेकले जिए यहां पर प्रॉफर्मा के बाइस पर रपर यहां पर बिजन करनी है अपने पहले यहां पर दिखाया 7500 equity share so rupees on trading which gives you the value of 750,000 now under this head your 5000 preference share of rupees 50 which will be represented and the total sum of money will be equal to 250,000 summing of these two value will give you the value of 10 lakh which is our actual authorized capital now issue capital will be the same as that of the authorized capital और यहां पर अप्डेक्ट पा रहे हैं कि जैसा authorized capital था आपका जितनी number of equity shares थी उतनी number of equity shares है जहां वहां पर भी preference share की जितनी number of preference shares थी वहां यहां भी उतनी ही है क्योंकि मैंने आपर लिख रखा है कि authorized capital के बराबर आपका capital भी है और आपका subscribe capital भी है तो आप कैसी दिखाएंगे तो जैसा कि आपका authorized capital होगा उतना ही आपका issued capital होगा उतना ही आपका subscribe भी होगा तो subscribe में मैं आपको बस बताना चाहा रहा है कि अंदर fully paid up हो तो आपको कैसी क्या करनी है तो subscribe capital के अंदर में आपका सब्सक्राइब करके और उसकी नीची आपको लिख रहा है अब हम लोग आगे बात करने वाले हैं सब्सक्राइब बट नोट फुली पेड़ अप की केस को हम लोग रिप्रजेट कैसे करेंगे नोट्स्ट्य अकाउंट में अब हम लोग देखेंगे कि जो second case है उसमें यह है कि subscribe and not fully paid up में आपका पहला situation जो कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि अगर subscribe and not fully paid up का जो situation होगा वो दो तरी case हो सकता है या तो company ने entire nominal value को call किया है और किसी shareholder ने nominal value की आपकी exact amount को pay नहीं करके कुछ कम pay किया है और दूसरी case जो आपके आती है वो यह आती है कि company ने खुद entire value को call नहीं किया है तो भी क्या होगा कि जो amount वो company receive करेगी वो face value से कम होगी तो दोनों ही case में किस तरी case से not to account में so करते हैं आइए देखते हैं जैसा कि आपने आपने देखा है इस case में क्या होगी कि आपको बागी सारी चीज़ें एक्डम सेम रहेगी यह case यह है कि आपको आपकी जो nominal value काल किया है बड़ कुछ आपके ऐसे shareholder होल्टर ह जो है equity shareholder को मालिक है तो उन्होंने का किया है कि 20 रुपे कम पे किया है equity share पे तो अगर आपकी face value equity share की 100 थी तो अभी कितनी हो गई है वो 80 रुपीज के सबसे इसको पे किया है 20 रुपीज नहीं किया है तो आप हम लोग इसको notes to account में कैसे दिखाएंगे बागी सारी चीज़ subscribe capital में आपको नीची लिखना है subscribe and fully paid up में fully paid up यहां पर मैंने क्यों लिखाया क्योंकि आपकी 100 सेर्स को चोड़के बाकि 7400 सेर्स तो आपकी नीट है जापर कोई भी छेचार नहीं किया गया है इसलिए 7400 जो एक्विटी सेर्स से उस पर आपको 100 रुपे के इसाब से 7500 आपको मिल रहा है 5000 प्रिफिरेंस के सब्सक्राइब को इसमें भी रुपिया रिसीव हो रहा है मतल और उन्होंने खुद अपने तरिके से अपने तरफ से उन्होंने 20 रुपे कम पे किया है तो उसके लिए हम लोग यहाँ पर इस चीच को रिप्रिजल करेंगे सब्सक्राइब बट नोट फुली पेड़ अपके हेड में यहाँ पर लिखेंगे कि 100 एक्विटी सेर्स एड़ आपको दिया है तो आपकी टोटल जो वेल्यू आ रही है जो कि आपने सब्सक्राइब से आपने रिसीव किया है वह है आपकी 7,40,000 2,50,000 और 8,000 रुपीच ठीक है जहाँ पर आपको 10,000 रुपे आने थे 100 रुपे वहाँ पर कितनी आ रही है 18 रुपे से आपको 8,000 आ रही ज़्यदा हो सकते हैं जिन्होंने जो नॉमीनल वेल्यू एक्टे लिए से कम उन्होंने रुपिया पे किया है तो आपको नौट 2 एकाउंट में कैसे दिखाना है आपके मन में यह भी कॉस्टन अराई हो रहा होगा कि सपोश कर लिज्ये सर की कंपणी ने खुद अपने से इंटारे वेल्यू जो सेर की होती है उससे उन्होंने कम कॉल किया है तो क्या आप उसको नोट्टो एकाउंट में एक से यह दिखाएंगे एकदम नहीं दिखाएंगे आपको उनको दिखाना ही नहीं है बल्कि अगर कंपनी ने खुद 100 रुपीज पे उन सेर्स को इसू किया ह कि आपको जो यहां पर से 100 रुपे आपने दिखाए हैं यहां पर 100 के जगर पर आपको 80 रुपीज दिखानी है मतलब कि 80 रुपीज के हिसाफ आप ने यहां पर इसको रिसीव किया है आप यहां बिलिख सकते हैं और आपको notes to account prepare करने में कोई problem आगे से आने वाली नहीं है। आगे आगे की वीडियो में आपको बताऊंगा कि balance sheet कैसे prepare करते हैं और उनकी जो elements से उसको आप memorize कैसे कर सकते हैं। और यह सिदी सी बात है कि जब तक आप practice नहीं करेंगें तब तक आपको यह clear होने वाली नहीं है। तो I think कि मेरी वीडियो के साथ आप practice भी करें, exercise को भी बनाएं और examples को देखें तो I think आपकी जो problems होगी वो 98% तो clear होई जाएगी। 2% वो depend करता है कि आप consciously consistent है नहीं अपने studies पे, अगर वो भी 2% रहते है तो आपका 100% marks यह मेरी guarantee आपकी आएगी हैं आएगी। So thanks for watching, आगे मैं आपको बताऊंगा balance sheet के बारे में अपने next video में, if you did like this video, like it and share it with the needed ones and subscribe my channel if you are a new viewer. Thank you. कि आपको आपको को बारे में अवाईगी।